अच्छा सुनते हैं एक किसान था जो परमात्मा से दुखी और परिशान था क्योंकि कभी तेज वारिश से, कभी ओडले से, कभी आंधी तूफान से उसकी फसल थोड़ी बहुत खराब हो जाती थी और एक दिन नाराज होकर उसने परमात्मा से कहा कि आप ईश्वर है, लेकिन लगता है कि आपको खेती बाड़ी की जरा भी समझ नहीं है एक साल मुझे मौका दे कर देखिए, जैसा मैं चाहूँ वैसा मौसम कीजे, फिर देखिए कैसे मैं अन्न के भंडार भर देता हूँ इश्वर मुस्कुराए और बोले ठीक है, जैसा तुम चाहोगे वैसा ही होगा, मैं बिलकुल दखल नहीं दूँगा किसान खुश, उसने गेहूं की फसल बोई, जब धूप चाही, जब धूप मिली, जब पानी चाहा, बारिश मिली लेकिन उसने तेज आंधी, ओले, तूफान, इन सब को कभी आने ही नहीं दिया किसान बहुत खुश था, क्योंकि ऐसी फसल पहले कभी नहीं हुई थी क्योंकि गेहूं की एक भी बाली में दाना ही नहीं था, इश्वर को फिर पुकारा, कि हे प्रभु ये क्या हो गया भगवान ने कहा, ये तो होना ही था, इन पौधों को तुमने केवल अच्छे-च्छे मौसम दिखाए, इन्हें संघर्षों और चुनोतियों से जूजने का कोई मौका ही नहीं मिला, इसी लिए ये खोक ले रह गए जब आंधी आती है, तूफान आता है और उसमें भी ये पौधा खड़ा रहता है, तो इसके अंदर का जो बल पैदा होता है, उससे एक बीज का जन्म होता है, लेकिन तुमने इन्हें संघर्ष करने ही नहीं दिया सोने को भी सोना बनने के लिए तपना पड़ता है, हतोडे की मार सहनी पड़ती है, उसके बाद ही उसकी चमकदार काया सामने आती है ये बात हम इंसानों पर भी लागू होती है, अक्सर चुनौतियों से संघर्षों से हम डरते हैं, लेकिन संघर्ष ही तो है जो इंसान रूपी तलवार की धार को पैना करते हैं, जो हमें सक्षम बनाते हैं कुछ भी कर पाने के, कर गुजरने के, तो लाइफ में कभी भी कोई संगर्शय चुनौती आये तो उससे घबराईए मित बलकि हसकर उसे वेलकम कीजिए Be your own role model